आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello friends, देखो हमार पास से Question दिया गए D, B, U का Relation किसके साथ दिया गए है E, E, Z के साथ और हमसे इसमें पूछा क्या जा रहा है C, H, J का Relation किसके साथ है यहाँ पर हमारा Answer आ जाएगा तो हम सब से पहले हैं में Relation देख लेते हैं किस प्रकार का Relation दिया गए है और उसे प्रकार के लिए साथ हमें यहाँ पर Create करना है अब जखो इसमें B हम यहाँ पर देखते हैं B और D में केतना अकसर का Gap है D और B में केवल एक अकसर का Gap दिया गए यानि एक अकसर B और E में देखे जाएं तो 3 अकसर U और Z में देखे जाएं D आ गया और H के बाद जो 3 अकसर आएगा वो क्या आजाएगा हमर पास देखो अब हम H के बाद 3 अकसर देखते हैं तो हमने H के बाद देखा देखो फ्रेंड इसको थोड़ा क्रेक्शन कर लेना H हमारा नीचे है और M हमारा J हमारा उपर दिया गया यहाँ पर J आएगा और यहाँ पर H आएगा ओके यानि C, J, H अब देखो यहाँ पर 3 अकसर के गया पर क्या आजाएगा है हम पर M ओके अब H के बाद 5 अकसर हुआ कोई सा होगा M तो इसको पर हमारा आंसर के है